So hello everyone, welcome back to Akash Talks. तो तुम में से काफी सारे स्टूडेंट्स मेरे को कमेंट करते हैं कि भैया वीडियो क्यों नहीं आ रहा है, एग्जाम चल रहा है, आईसीआईसी चल रहा है, फिर भी आपका वीडियोस लाइव सेशंस कुछ भी क्यों नहीं आ रहा है, ठीक है। पहला बात तो ये है कि यार मेरा खुद का भी यार बहुत सारा काम था यार कॉलेज के अंदर, क्या था क्या नहीं था हम बोलेंगे, ठीक है। बट उससे इंपॉर्टेंट बात यह है कि आज इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं यार कंप्यूटर को लेकर, ठीक है। काफी सारे लोग पूछ रहे थे भैया कंप्यूटर का सजेशन कब आएगा, फर्स्ट जून को हम लोग का एग्जाम है, राइट। सो यार इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं regarding your last minute suggestion of your ISC computer, ठीक है। तो लोग यार पेपर पैटर्न देख पा रहे हो, मैं पेपर पैटर्न को लेकर बात करूंगा, बट इससे इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये जो सब्जेक्ट है यार, ठीक है, ये जो सब्जेक्ट है इसके अंदर मैंने भी यार टॉप किया था मेरे टाइम में, एंड मैं जितना यार इंपॉर्टेंट टिप्स वगैरह देता हूँ ना इस सब्जेक्ट के ऊपर, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड मोर ओवर यार you can able to score full marks, means hundred out of hundred एक ही मात्र सब्जेक्ट है आईएससी के ऊपर, मतलब ये एक सब्जेक्ट है, मैथमेटिक्स एक सब्जेक्ट है, ये सब एक, एक ही मात्र सब्जेक्ट है कंप्यूटर, जिसके अंदर अगर तुम चाहो तो तुम ये पूरा मार्क्स उठा सकते हो, राइट। सो, यार हम बात करते हैं पेपर पैटर्न के बारे में, तुम लोग देख सकते हो यार सेक्शन ए के अंदर सात मार्क्स के क्वेश्चन आएगा, जिसके अंदर सात question you can expect, right. Section B के अंदर एट नंबर के यार पेपर आने वाले हैं, जिसके अंदर तुमको तीन क्वेश्चंस आएगा, उसके अंदर भी यार दो एक सेट होगा, राइट। तो तुम लोग देख सकते हो एवरीवन, आई थिंक, राइट। अच्छा, तीसरा यार हमारे जो most important sections of our ISC computer is that you can call your programming part. भैया why it is so important और why this this programming part is so much important, means आप हमेशा ये बोलते हैं कि भैया प्रोग्रामिंग अच्छे से कर लो, प्रोग्रामिंग अच्छे से बना लो, प्रोग्रामिंग के ऊपर आपने क्यों इतना फोकस देते हैं भैया? यार ये एक ही मात्र पार्ट है यार, ठीक है, जो जिसके अंदर बीस मार्क्स के पेपर आने वाले हैं। एंड अगर ये पार्ट तुम्हारा सही रहे ना, या तुम मतलब अगर सही करके जाओगे यार, अगर कोई भी बच्चा यार बीटेक लेके परस्यू करना चाहते हो, C S C, I T, E C, whatever core branch you want to pursue, right, ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं, ठीक है। अच्छा, तो हम बात करते हैं यार सेक्शन ए। सेक्शन ए के अंदर तीन एमसीक्यूज हम लोग को मिलने वाले हैं, तुम लोग देख सकते हो, एंड मतलब मिक्स क्वेश्चंस आएगा, ठीक है। तीन एमसीक्यू, इसके साथ चार नॉर्मल क्वेश्चंस और एक output type questions you to expect, ठीक है। सेक्शन बी के अंदर ज़्यादा थ्योरी बेस्ड एंड हमारे बाइनरी ट्री से क्वेश्चंस आएगा। तो ये भैया ये क्या क्या क्वेश्चंस आएगा, क्या आप करवा देंगे ये सब क्वेश्चन, देखो if you want I can take the live sessions of this part, ठीक है। Frankly speaking I can take the live sessions, but if you want, if a lot of, मतलब एक अगर मेजोरिटी के बच्चे चाहते हो ना, ऑन that केस यार मैं लर्न विद आकाश के अंदर इसके ऊपर चीजें करवा दूंगा, don't worry, right. Third part की अगर हम बात करेंगे तो थर्ड है हमारे प्रोग्रामिंग पार्ट, ठीक है। देखो यार section A and section B काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी ईजी है, ये हो जाएगा। सेक्शन सी एकमात्र पार्ट है जिसके अंदर बीस मतलब बारह मार्क्स के क्वेश्चन, मतलब कोर कोडिंग आने वाले हैं, जो कि आएगा from recursion, number type program, and इसके साथ इनहेरिटेंसी एंड हमारे मतलब स्टैक क्यू भी रहेगा, ठीक है, जो कि हम बोलते हैं data part structure two, right. अच्छा देखो डी एस एल को ये सब तो ईजी है, ठीक है, data structure, structure part one and part two, but main बात है जो प्रोग्रामिंग पार्ट है, तुम लोग देख सकते हो यार सेक्शन सी के अंदर इधर ना अच्छे से लिखा है कि each program should have written in such a way that it clear the depict and logic of the problem, ठीक है। So first of all you need to understand to for, देखो यार मैं एक बात सुनो, for solving any kind of problems और for solving any kind of doubts हम लोग क्या करते हैं यार, हम क्या करते हैं, हम पहले उस चीज़ को समझते हैं, ठीक है। अगर मैं नहीं समझूंगा तो मैं तेरे को क्या समझाऊंगा, राइट। तो मेरे को खुद को समझना पड़ेगा कि व्हाट इज इट, ठीक है। मेरे को यार खुद को समझना पड़ेगा कि ये, ये क्या चल रहा है यार, व्हाट इज हैपनिंग, क्या चल रहा है, ठीक है। तो पहले यार तुम, मैं कुछ चीज़ बोलूँगा जब भी तुम मेरा ऐसे एक प्रॉब्लम देखो, देख रहे हो ना, मैं थोड़ा बोल देता हूँ। एट मतलब question number five will be from your recursion, eight six and five, ठीक है, मतलब फाइव एंड सिक्स रिकर्सन पार्ट से आएगा, बट इसके ऊपर तुम्हारा ऑप्शन रहेगा, बट ऑप्शन रहने से भी ऐसा कोई मतलब बच मत जाओगे, मतलब तुमको सॉल्व करना है, ठीक है। रिकर्सन सॉल्व करने के लिए मैं एक पीडीएफ ऐप के अंदर दिया था, but if you want I can also take the live session of that particular thing. वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड बहुत ज़्यादा मैंडेटरी है वो चीज़। अगर तुम सही उस चीज़ को कर लोगे ना यार, on that case you can able to score a very good marks in this particular thing, right. अच्छा ये तो हो गया। नेक्स्ट के ऊपर हम आ रहे हैं यार, देखो हो तो नहीं गया यार सेक्शन, मतलब question number five and question number six fully और रिकर्सिव फंक्शन। तो what is, what do you mean by recursive, या फिर what do you mean by recursive function, if you know comment in the comment section, ठीक है। बट मैं एक चीज़ बोल रहा हूँ, ये रिकर्सिव चीज़ ना तुम्हारे हर एक जगह में आएगा। तुम्हारे ये जैसे कि तुम्हारे, अ, अभी कभी कर रहे हो तुम, अगर जब first year second year third year के अंदर आओगे, थर्ड ईयर फोर्थ ईयर अगर तुम बीटेक लेके परस्यू करो या फिर तुम अगर बी सी ए ये सब लेके यार जा रहे हो ना, मतलब कंप्यूटर के कुछ कोर्स रख रहे हो अपने जीवन में, अपने फर्दर में, फ्यूचर में, ठीक है, तो ये सब चीज़ इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो भैया हमको आफ्टर ट्वेल्थ क्या करना है, काफ़ी लोग पूछ रहे थे, राइट। मैं ये भी लेके एक सेशंस करवाने वाला हूँ, if you want on that case join with us, ठीक है। अच्छा ये तो हो गया। अच्छा बात अभी आ रहा है इज दैट कि इसके बाद इनहेरिटेंस। भाई इनहेरिटेंस क्या टॉपिक है यार, ये बहुत ईजी टॉपिक है, ठीक है, ये that is what you call inheritance, ठीक है। इनहेरिटेंस का सिर्फ और सिर्फ तुमको यार एक्सटेंड करना है, मतलब सब क्लास से अपर क्लास, मतलब सब क्लास एंड तुम्हारे जो बेस क्लास है इससे तुमको इनहेरिट करना है। ये भी बहुत ईजी है, मैं इसके ऊपर एक डिटेल्स में वीडियो बना के रखे थे, ठीक है। आ, उसके बाद है हमारा स्टैक एंड क्यू। तो भैया ये कौन सा पार्ट ईजी है यार, देखो ईजी तो स्टैक एंड क्यू है, because stack queue D queue इस बार सिलेबस के अंदर है नहीं जितना मेरे को पता चला, राइट। तो स्टैक एंड क्यू का दो प्रोग्राम अच्छे से समझ लो, ठीक है। If you want I can take the live session of that particular thing, अच्छे से समझ लो, तुमको बहुत अच्छे तुम मार्क्स स्कोर कर सकते हो from the stack and queue, ठीक है। एंड सेकंड पॉइंट क्या है, सेकंड पॉइंट है हमारे, अ, इनहेरिटेंसी। यार इनहेरिटेंसी भी एकमात्र चीज़ है जिस तरह से इन दोनों चीज़ से तुम आंख बंद करके नंबर उठा सकते हो। तो बचा रहेगा सिर्फ बारह मार्क्स की ये कोडिंग, ठीक है। ये बारह मार्क्स के कोडिंग जो लोग बहुत उतना अच्छे होने, देखो मैं इधर एज्यूम कर रहा हूँ ये वीडियो एक वाइड स्पेक्ट्रम के बच्चे यार देख रहे हैं, राइट। तो जो बच्चे यार उतना भी अच्छे हो नहीं यार, तुम्हारे लिए कोई जो टिप्स है वो ये है कि रिकर्सन या फिर रिकर्सिव फंक्शन से मैं कुछ प्रोग्राम दे दूंगा या फिर कुछ लाइव क्लासेस करवाऊंगा अगर तुम लोग चाहते हो तो, ठीक है, अगर तुम लोग चाहते हो तो on that case I can take the live sessions of that particular thing, ठीक है। तो यही था यार, मैं इससे ज़्यादा कुछ नहीं बोलूँगा क्योंकि हर एक चीज़ रिवाइजेशन करने के ऊपर डिपेंड करते हैं, ठीक है। So that's it for today, तब तक के लिए चलते हैं, ठीक है। If you any if you have any kind of doubts please comment me in the comment section, I will try my best to clear out all your doubts और the doubts that you have right now, okay. So that's it. अच्छा, आ, अगर लाइव सेशन भी चाहते हो कमेंट करना, मैं ट्राई करूँगा तुम्हारे ऊपर लाइव सेशंस लेना फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है। Good bye, good night and all the very best for your board examinations. Thank you.